डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग क्लास चलते हैं। आज Class 12th के लिए ट्वेल्थ क्लास का फिजिक्स पढ़ाना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम लोग पिछले क्लास में गतिकीय विद्युत वाहक बल पे कुछ उसका न्यूमेरिकल प्रॉब्लम भी पढ़े थे, उसका क्या व्यंजक होता है, उसका ई का वैल्यू क्या होता है, उसमें करंट कितना पास करता है, गतिकीय विद्युत वाहक बल को हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे। आइए आगे पढ़ते हैं ट्वेल्थ क्लास का फिजिक्स का सब्जेक्ट। तो ट्वेल्थ क्लास के फिजिक्स में हम लोग को आगे जो टॉपिक्स है वो टॉपिक देना है फ्लेमिंग के फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम, ये टॉपिक देना है। और इस टॉपिक में नीचे फर्स्ट एरो देकर लिखना है, फिर हम बात बताते हैं। लिखा जाए, यदि दाहिने हाथ के, यदि दाहिने हाथ के अंगूठा, अंगूठा कॉमा तर्जनी, तर्जनी तथा मध्यमा, मध्यमा को परस्पर, को परस्पर लंबवत इस प्रकार फैलाया जाए कि, लंबवत इस प्रकार फैलाया जाए कि अंगूठा, अंगूठा चालक के गति की दिशा को, अंगूठा चालक के गति की दिशा को तथा तर्जनी, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को और मध्यमा, मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को व्यक्त करती है, करेगी। मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को व्यक्त करेगी। चलिए अब हम लोग क्या समझें कि जो फ्लेमिंग का दाहिने हाथ का नियम है, तो सबसे पहले दाहिना हाथ अपना निकालना है। दाहिने हाथ में तीन अंगुली, एक अंगूठा, फिर तर्जनी और मध्यमा, यानी कि जो देख पा रहे होंगे अपने दाहिने हाथ की तीन अंगुली, क्या कौन कौन सा, अंगूठा, तर्जनी, मध्यमा, तीनों को इस प्रकार फैलाना है और कि ऐसा तीनों 90 डिग्री हो जाए। जैसा कि ऐसे देख पा रहे होंगे, ये और ये, ये दोनों के बीच में कितना डिग्री है, 90 डिग्री है।
और ये मेरा इससे 90 डिग्री है, बिल्कुल 90 डिग्री है, ये मेरा 90 डिग्री है, आपके तरफ ये है, ठीक है, और ये बिल्कुल 90 डिग्री पे है ऐसे, देख पा रहे हैं। तो इस तरह से हम लोगों को दाहिने हाथ की तीन अंगुली, अंगूठा, इसका नाम है तर्जनी, इसका नाम है मध्यमा, तीनों को इस प्रकार फैलाना है कि जो अंगूठा है वो चालक की गति की दिशा को बताता है, यानी कि भी वेलोसिटी से जैसे उसको मूव करते हैं उसको उधर की दिशा, तर्जनी किसको, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, और मध्यमा किसको प्रदर्शित करती है, तो ये प्रेरित धारा, चूँकि वायर में या फिर कुंडली में जो प्रेरित धारा होती है, प्रेरित धारा का मतलब बिना बैटरी जोड़े ही उसमें करंट पास होने लगता है, उसको किससे हम लोग दिखाते हैं, मध्यमा अंगुली प्रदर्शित करती है। अंगूठा बताती है कि उसको भी वेलोसिटी से किधर लेके मुड़ रहे हैं, तो वो भी अंगूठा दिखाता है। और ये वाला जो तर्जनी है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा यानी कि बी को प्रदर्शित करती है। तो इसके नीचे का जो फिगर बना लेना है, ये वाला फिगर इंपोर्टेंट है, ये फिगर आपको बनाना है। देख पा रहे होंगे ये जो फिगर है, ये फिगर में दोनों तरफ क्या है, ये एस और एन एक चुंबक है, ठीक है, एस और एन एक चुंबक है और इसके बीच में एक वायर रखा हुआ है, तार है, ये ये क्या है, तार है, ठीक है। अब इस तार में चूंकि ये दोनों चुंबक के वजह से कुछ टाइम के लिए करंट आएगा। कब करंट आएगा, जब इस वायर को हम लोग तेजी से मूव करेंगे, ठीक है, यानी कि ये दोनों चुंबक है एन और एस, और इसके बीच में एक वायर है और इस वायर में करंट होगा कब, जब इस वायर को तेजी से ऊपर की ओर ले, ले, ले जाया जाए। देखिए इस फिगर को आपको अच्छे से बनाना है ताकि एक तरफ चुंबक भी दिखे और ये वाला जो है दाहिने हाथ का नियम कैसे फैलाना है इसको ज़रूर दिखाना है। ये देखिए अंगूठा है, अंगूठा का मतलब ऊपर है अंगूठा, यानी कि इस वायर को जो है नीचे से ऊपर की ओर ला रहे हैं, नीचे से ऊपर की ओर ला रहे हैं, तो उसको हम लोग अंगूठा से व्यक्त कर रहे हैं, ठीक है। और ये है क्या, तर्जनी। तर्जनी किसको बताता है, चुंबकीय क्षेत्र को। तो चुंबकीय क्षेत्र किधर से किधर जा रहा है, उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव, देख रहे हैं ये एरो किधर से किधर जा रहा है, इधर से, तो हम लोग का ये तर्जनी बताता है। और ये मध्यमा क्या बताता है कि इस वायर में करंट आ रहा है, जिसको इंड्यूस्ड करंट बोलते हैं, इसी को प्रत्यावर्ती धारा बोलते हैं। अंग्रेजी में इंड्यूस्ड करंट लिख दिया है, तो आप इंड्यूस्ड करंट नहीं लिख लीजिएगा, प्रेरित धारा आप लिखिएगा यहाँ पे, प्रेरित धारा, ठीक है। पर, तो इसको इसको हिंदी में लिख दीजिएगा कि इसमें जो करंट आ रहा है वो प्रेरित धारा है, किसके वजह से? तो ये चुंबक के वजह से। तो आप इस फिगर को अच्छा से बनाइएगा, ये हाथ ज़रूर बनाइएगा ताकि ये पता चलेगा कि हम लोग इसको ऐसे मोड़े हुए हैं। देख पा रहे होंगे, ऐसे मोड़े हुए हैं। ये ऊपर हो गया, ऊपर का मतलब इसको ऊपर की ओर ला रहे हैं तेजी से, और तर्जनी इधर की ओर है, इधर की ओर मतलब इसमें जो नॉर्थ पोल से निकल कर जा रहा है ये चुंबकीय क्षेत्र, और मध्यमा जो है प्रेरित धारा को दिखा रहा है। तो इस फिगर को आप अच्छे से नोट्स कर लीजिएगा, नोट्स में ज़रूर बनाइएगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। तो आगे के टॉपिक्स जो दिखा जाए वो लिखा जाए नेक्स्ट टॉपिक स्वप्रेरण के बारे में, और ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, स्वप्रेरण। स्वप्रेरण। अब चलिए जानते हैं हम लोग कि स्वप्रेरण क्या है। तो स्वप्रेरण को समझने के लिए उसके नीचे एरो देंगे, लिखेंगे किसी कुंडली में प्रवाहित धारा को परिवर्तित करने पर, फर्स्ट एरो में लिखेंगे स्वप्रेरण को, इसको वीवीआई कर देंगे। ये सवाल पूछ चुका है कि स्वप्रेरण से आप क्या समझते हैं, तो इसमें फर्स्ट एरो देकर लिखेंगे किसी कुंडली से प्रवाहित धारा को परिवर्तित करने पर, किसी कुंडली से, मैं नहीं, किसी कुंडली से प्रवाहित धारा को, प्रवाहित धारा को परिवर्तित करने पर, परिवर्तित करने पर उसी कुंडली में, उसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल तथा प्रेरित, प्रेरित विद्युत वाहक बल तथा प्रेरित विद्युत धारा के उत्पन्न होने की घटना को, प्रेरित विद्युत धारा के उत्पन्न होने की घटना को स्वप्रेरण कहा जाता है, स्वप्रेरण कहा जाता है। देखिए अब स्वप्रेरण का मतलब क्या है, स्वप्रेरण किसको कहते हैं? तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर मान लिया जाए कि कोई कुंडली है, इसमें फिगर नहीं बनाना, हम बस समझा रहे हैं। जैसे मान लिया कि यहाँ पे कोई कुंडली होता था, ठीक है, अब इस कुंडली में कोई बैटरी नहीं होता था, ठीक है, यहाँ पे कोई बैटरी नहीं होता था, जबकि कोई चुंबक को अगर ज़्यादा तेज़ी से उसके पास ले जाया जाता है या फिर इस कुंडली से उस चुंबक को दूर ले जाया जाता है, तो ऐसा करने पर उसमें क्या आता है, विद्युत धारा में परिवर्तन आता है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे मान लिया जाए कि जब इस कुंडली के कुंडली के तरफ किसी चुंबक को ज़्यादा तेज़ी से लाते हैं तो करंट आ रहा है 10 एम्पियर, ठीक है, करंट कितना आ रहा है 10 एम्पियर। लेकिन अब जिसको इसको उधर ले जा रहे हैं, हो सकता है कि 9 एम्पियर आए या 11 एम्पियर आए, तो जो धारा में चेंज आ रहा है, धारा में चेंज कैसे आ रहा है, अगर मान लिया कि आने में 10 एम्पियर का विद्युत धारा उत्पन्न हो रहा है, कुछ ही टाइम के लिए क्यों ना हो, मैक्सिमम दस धा-, दस एम्पियर, और ले जाने में 9 एम्पियर का धारा उत्पन्न हो रहा है, तो इसमें कितना का चेंज आया, तो 1 एम्पियर का चेंज आया। यानी कि पहला बात ये कि किसी कुंडली से अगर प्रवाहित धारा में जो परिवर्तित होता है वो खुद ऑटोमेटिक, यानी कि स्वयं ही उस कुंडली में ऐसा चेंज आ जाता है। इसी को हम लोग बोलते हैं, इस घटना को स्वप्रेरण। यानी कि कुल मिलाकर ये देखा जाए कि जब कोई कुंडली में किसी चुंबक के गति करने के उपरांत अगर उस कुंडली में धारा का मान अगर परिवर्तित स्वयं हो जाता है, खुद ब खुद कुछ न कुछ चेंज आ जाता है, तब इस प्रक्रिया को, तब इस क्रिया को हम लोग स्वप्रेरण का नाम देते हैं। यानी कि ये बोला जा रहा है कि इसमें जो प्रेरित विद्युत धारा है ना, वो खुद ब खुद उत्पन्न होता है। नाम ही है स्व। स्व का मतलब स्वयं, स्वयं मतलब अपने आप। अगर अपने आप प्रेरण की घटना होती है, अपने आप प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, तब वो स्वप्रेरण कहलाएगा। चलिए आइए आगे सीखते हैं स्वप्रेरण गुणांक या फिर स्वप्रेरकत्व। स्वप्रेरण गुणांक या इसी का दूसरा नाम है स्वप्रेरकत्व। प्रेरकत्व। तो अब स्वप्रेरण गुणांक या स्वप्रेरकत्व क्या है, इसको हम लोग चलिए समझते हैं। तो इसको समझने से पहले कुछ बात लिख लेंगे। लिखा जाए टॉपिक दे, एरो देकर, माना कि किसी कुंडली से, माना कि किसी कुंडली से विद्युत धारा आई प्रवाहित तो होती है, माना कि किसी कुंडली से विद्युत धारा आई प्रवाहित होती है तथा तथा कुंडली के प्रत्येक फेरे से, कुंडली के प्रत्येक फेरे से चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स फाई है, इसको फाई पढ़ते हैं, चुंबकीय फ्लक्स फाई है कॉमा, यदि कुंडली में फेरों की संख्या एन हो तो, यदि कुंडली में फेरों की संख्या एन, कैपिटल एन हो तो, हो तो, हो तो चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का मान, चुंबकीय फ्लक्स का मान फेरों के संख्या के गुणनफल तथा फेरों के संख्या के गुणनफल तथा धारा के, धारा के समानुपाती होता है। तो स्वप्रेरण गुणांक या स्वप्रेरकत्व किसको कहते हैं? तो अभी हम लोग लिखे कि जो चुंबकीय फ्लक्स होता है, चुंबकीय फ्लक्स क्या होता है, तो यहाँ पे अर्थार्थ करके लिखिएगा, अर्थार्थ चुंबकीय फ्लक्स फाई है और इसमें जो फेरों की संख्या है, फेरों की संख्या क्या होता है, एन होता है, ठीक है। तो फेरों की संख्या और चुंबकीय फ्लक्स का जो गुणनफल होता है वो किसके समानुपाती होता है, तो जो प्रेरित धारा उसमें जाता है, यानी कि आई के समानुपाती हो गया। हम लोग जानते हैं ना कि जब समानुपाती हटता है तो कुछ ना कुछ स्थिरांक आता है, कांस्टेंट आता है। अच्छा, जरा आप इस बात को जरूर से जरूर समझिए कि यहाँ पे हम क्या लिखे हैं। यहाँ पे यही लिखे हैं कि माना कि कोई भी कुंडली में प्रेरित धारा कितना है, आई है। ये सब देखिए अपने से कुछ माना हुआ है कि माना कि एक कुंडली है जिसमें प्रेरित धारा आई उत्पन्न हो रहा है, उसका चुंबकीय फ्लक्स फाई है और उस कुंडली में फेरों की जो संख्या है वो कितना है, एन है, ठीक है। अब हो क्या रहा है कि चुंबकीय फ्लक्स और फेरों का संख्या का गुणनफल जो है धारा का, प्रेरित धारा का सीधा समानुपाती हो रहा है। तो हम उसके वजह से इतना चीज लिख सकते हैं, एन इंटू फाई समानुपाती आई। अच्छा, फिर आगे क्या लिख सकते हैं, तो एन फाई जब समानुपाती हटेगा तो बराबर का चिन्ह आएगा। अब फिर लिख देंगे एल इंटू आई, ठीक है। एल कहाँ से आया, तो जब समानुपाती हटता है तो एक स्थिरांक आता है जिसको एल कहते हैं ना, तो एन फाई बराबर एल आई। जब एन फाई बराबर एल आई आया, जहां हम ये बोल सकते हैं, जहां एल को ही हम लोग क्या बोल सकते हैं, एल को बोलते हैं स्वप्रेरण स्वप्रेरण गुणांक गुणांक या फिर स्वप्रेरकत्व। समझ में आया? यानी कि जो यहाँ पे स्थिरांक आता है एल, उसी एल का वैल्यू को क्या बोलते हैं? स्वप्रेरण गुणांक या फिर स्वप्रेरकत्व। जरा और इसके आगे का काम करें तो आप जैसा कि देख पा रहे होंगे एन फाइव बराबर एल आई है, तो यहाँ पे आगे लिखिएगा चूंकि एन फाइव बराबर एन फाइव बराबर एल आई, इसलिए एल बराबर क्या होगा? तो एल बराबर होगा एन फाइव बट्टा में आई, ठीक है। इसी एल का मतलब होता है स्वप्रेरकत्व, स्वप्रेरकत्व या फिर स्वप्रेरकत्व, स्वप्रेरण गुणांक। तो इसी एल को हम लोग बोलते हैं स्वप्रेरकत्व या फिर स्वप्रेरण गुणांक। अब हम लोग इसको कैसे भी बोल सकते हैं, जरा देखिए इसका एक और डेफिनेशन ये हो सकता है कि चुंबकीय फ्लक्स और चुंबक चुंबकीय फ्लक्स और फेरों की संख्या के गुणनफल एकांक धारा में अगर प्रवाहित होती है, यानी कि प्रति एकांक प्रेरित धारा में, प्रति एकांक, प्रति एकांक का मतलब नीचे, ठीक है, बट्टा हो गया, प्रति एकांक प्रेरित धारा में चुंबकीय फ्लक्स और कुंडली में फेरों की संख्या के गुणनफल के को हम लोग स्वप्रेरकत्व कहते हैं। यानी कि जब इसको गुना किया जाए तो प्रति एकांक प्रेरित धारा में जो वैल्यू आएगा वो किसका वैल्यू आएगा? एल का, यानी कि स्वप्रेरकत्व का, ठीक है। तो चलिए इसका डेफिनेशन लिख लिया जाए, उसके नीचे एरो देकर लिखेंगे, किसी प्रेरित्र की स्वप्रेरकत्व, किसी प्रेरित्र की स्वप्रेरक स्वप्रेरकत्व उससे संबद्ध उससे संबद्ध कुल चुंबकीय फ्लक्स के संख्यात्मक मान, उस चुंबकीय फ्लक्स के संख्यात्मक मान के बराबर होता है यदि यदि प्रेरित धारा एकांक हो, यदि प्रेरित धारा एकांक हो। चलिए यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि चुंबकीय फ्लक्स का वैल्यू स्वप्रेरकत्व के कब बराबर होगा? जब एक शर्त है, एक कंडीशन है, एक शर्त है, शर्त यह है, उसके नीचे लिखिएगा कि अगर कुंडली में फेरों की संख्या एक रहे और क्या? तो प्रेरित धारा भी एक यूनिट रहे, एकांक रहे, दोनों अगर एक हो गया तो एल का वैल्यू क्या होगा? एन की जगह पे एन इंटू फाइव बटा वन, तो वन से वन खत्म हो गया, इसलिए हम लोग एल बराबर क्या करेंगे? फाइव। यानी यहाँ पे यही लिखा गया है कि जब किसी कुंडली में फेरों की संख्या तथा जो प्रेरित धारा है वो एकांक है, हालाँकि इसके बारे में नहीं लिखे, लेकिन आप सोचिए कि वो फेरों की संख्या अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हो सकता है, वो कितना भी हो सकता है, लेकिन प्रेरित धारा जो है एक रखेंगे और एन का वैल्यू एक रखेंगे तो इस कंडीशन में जो स्वप्रेरकत्व होता है वो चुंबकीय फ्लक्स के क्या होगा, इक्वल होगा। तो हम लोग इसको हम लोग लिख सकते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज लिखेंगे कि स्वप्रेरकत्व का जो एसआई यूनिट होगा वो क्या होगा। तो इसका ऐसा ही मात्रक होता है, लिखिएगा, तो पहले लिख लीजिएगा नेक्स्ट एरो कि स्वप्रेरकत्व को एल से सूचित किया जाता है। स्वप्रेरकत्व को कैपिटल एल से सूचित किया जाता है। फिर लिखिएगा नेक्स्ट, स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक, स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक वेबर फेरे एम्पियर होता है। वेबर, वेबर फेरे, सॉरी ऐसे वे, वेबर फेरे एम्पियर, फेरे एम्पियर के पावर माइनस वन। इसी को शॉर्ट में लिखते हैं वेबर, सॉरी हाँ ठीक तो था, weber turns T U R N S, ओह weber turns, turn T U R N S, फिर एम्पियर के पावर माइनस वन। इसको शॉर्ट में लिखते हैं। तो याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि स्वप्रेरकत्व को हमेशा किससे सूचित करते हैं, एल से सूचित करते हैं। और इसका जो एसआई यूनिट होता है, जैसे हम लोग नहीं पढ़ते हैं चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट, तो विद्युत क्षेत्र का एसआई यूनिट, उसी तरह से इसका स्वप्रेरकत्व का भी एसआई मात्रक होता है। और कितना होता है इसका जो एसआई यूनिट होता है वो वेबर फेरे एम्पियर होता है, है ना। अच्छा, उसके नीचे एक एरो देंगे, लिखेंगे वेबर फेरे एम्पियर प्रति, प्रति एम्पियर, वेबर फेरे प्रति एम्पियर को हेनरी भी कहा जाता है।
हेनरी भी कहा जाता है। हेनरी हेनरी। तो याद रहे कि वेबर फेरे एम्पियर को हम लोग क्या कहते हैं? हेनरी कहते हैं, ठीक है। और हेनरी के ब्रैकेट में कैपिटल एच लिख दीजिए, कैपिटल एच का मतलब होता है हेनरी। तो याद रहेगा कि स्वप्रेरकत्व का जो एसआई मात्रक होता है उसको हम लोग दो तरीके से बोल सकते हैं, हेनरी भी बोल सकते हैं, वेबर फेरे एम, प्रति एम्पियर भी बोल सकते हैं। तो मेरे हिसाब से जो आपको याद रखना चाहिए वो दोनों याद रखना चाहिए, लेकिन ज़्यादा जो है हेनरी इस्तेमाल होता है कि स्वप्रेरकत्व का कितना हेनरी, दो हेनरी, चार हेनरी, कैपिटल एच का मतलब होता है हेनरी, ठीक है। और वेबर फेरे प्रति एम्पियर भी होता है। तो उसके नीचे लिख लीजिएगा, अतः अतः एक हेनरी बराबर, देखिए एक हेनरी किसके बराबर हो, होता है, तो एक वेबर टर्न्स पर एम्पियर इसके बराबर होता है। यानी कि स्वप्रेरकत्व को हम लोग हेनरी भी बोल सकते हैं या फिर वेबर टर्न्स, टर्न्स का मतलब फेरे प्रति एम्पियर भी बोल सकते हैं। तो इस तरीके से आज हम लोग स्वप्रेरकत्व के बारे में सीखे कि क्या होता है स्वप्रेरकत्व, स्वप्रेरकत्व का स्वप्रेरण गुणांक क्या होता है, ये सब के बारे में हम लोग आज सीखे। तो आज के क्लास को यहीं तक एंड किया जाए और फिर मिलते हैं अगले वीडियोस में, अगले क्लास में। तब तक धन्यवाद।